दोस्तों जैंद मैं राहुल वर्दन स्वागत करता हूँ आपका जो लोग सिटी की तियारी कर रहे हैं रनिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं उनके लिए कि सर कह रहे थे बार बार पहले भी आप कह रहे थे कि सर पेसलिप एक वीडियो बनो पैमेंट कितनी होगी हमारी ट्रेनिंग में तो मेरी पैमेंट कितनी थी ट्रेनिंग में सायर आप ही तो आप क्यों बढ़के मिलेगा क्योंकि जब हम भरती हुए थे तो 17% धी था अभी तो 42% हो गया है और जब आप भरती होंगे सायद और बढ़ जाए ठीक है तो खास बात यह है कि उनके लिए थोड़ा सा मॉटिवेशन का काम करेगा तो आए देखते हैं सीधा-सीधा अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमा पाए पैमेंट से रिलेटेड ठीक है आईए देखते हैं पेसलिप को सीधा दोस्तों यह मेरा पेसलिप है ठीक है फरवरी 2023 का है अब देख सकते हो सिर्फ एक मैने पहले का यह मेरा नाम रेंक और यह CISF नंबर अकाउंट नंबर पैन नंबर और यह कुछ चीज है जो वो इडन कर दिया है मैंने सिधा सिधा देखते हैं पैमेंट को यह मेरा बेसिक है फिलाल आपका रहेगा 21,700 ठीक है उसके बाद जब हम भरती होते हैं तो बेसिक हमारा इतना ही होता है यह मेरा 2 साल के इंक्रीमेंट के बाद हर साल आपका जनवरी यह जुलाई में एक बार मिलाल आप इतना जानिए कि 21,700 आपका बेसिक रहेगा डिये जो है वो आप कर रहेगा इतना अभी मेरा इतना है लेकिन आप कर रहेगा 9,114 रुपे वो इसलिए क्योंकि ये जो है वो फरवरी माह का है 38% और अभी वर्तमान में बढ़के हो गया है 42% ठीक है तो आप 42% हो गय चे आएंगे हम टिपिटी का क्या होता है जब हम भरती होते हैं तो जहां से हम डुटी करते जहां हम रहते हैं लिए बuary करते जहां पर वहां पर आने जाने के लिए ट्रांस्पोर्ट एलवेंस कुछ पैसा मिलता है तो ये Y और Z सहरों में अठारा सो रुपया प्लस DA मतलब अठारा सो रुपया और उसके उपर जो DA है वो मिलता है तो DA कितना है 42% तो आपको मिलेगा लगबग 2556 रुपय ठीक है ये थोड़ा कम है अभी ये थोड़ा कम है अभी आपको मिलेगा 1800 प्लस DA तो हो जाएगा 2556 रुपय ठीक आप इसको कैल्कुलेट कर भी सकते हो थोड़ा बहुत हो सकते है इधर उधर हो बाकिया आप कर सकते हो मैं बता रहा हूँ तो आप कर लोगे इसके बाद बाद करेंगे कॉमपनसेशन हाउस ठीक है मुवावजा घर जो है वो इतने रुपय आपको मिलेगा चाहे आप जहां भी रहें अगर आप बैरेक में हैं तो 18.00 रुपय मिलेगा ट्रेनिंग सेंटर में तो आपको बैरेक में ही मिलेगा बाहर फैमिली क्वाटर नहीं मिलेगा ठीक है बैरेक में ही रहना है तो ये तो इतना आपको मिलेगा ही उसके बाद अगर आप ट्रेनिंग के बाद अगर जाते हैं तो आपको क्वाटर मिलेगा तो क्वाटर रहने के लिए रहने के लिए मिल जाएगा तो फिर पैसा तो मिलेगा नहीं लेकिन अगर बैरेक में रहते हैं तो 100% नहीं लेकिन हर जगा 1800 रुपए ही है कुछ जगहों पे छोड़के जैसे जम्मु कासिमीर ठीक है इसके बाद हम बात करेंगे कॉशन मनी कॉश्ट ओफ राशन ठीक है यह सी ओ आर आप देख रहे होगे कॉश्ट ओफ राशन ठीक है उसके उपर यह साबुन भतता है आप देख पा रहे होगे अगर तो 45 रुपए ठीक है कॉश्ट ओफ राशन की बात करेंगे तो यह दिन के हिसाब से मिलता है 127 रुपए के करीब हर दिन का मिलता है तो अभी बता दिया था यह फरवरी माह का है और फरवरी माह में 28 दिन होते हैं इसलिए यह कम है ठीक है आपको लगबग मान के चलिए कि 3800 प्लस मिलेगा 4965 रुप मिलेगा अगर 31 दिन का महीना होगा तो तो इस तरह से कुल मिला के आपकी जो सेलिरी होगी वो 2700 प्लस 2556 रुप टीपीटी ठीक है प्लस 914 रुपए आपका डीए और अठारा सुर्य वेरेक लेवन्स और उसके अलावा 4900 रुपए अगर यह 3800 आप जो भी मान ले तो हो जाएगा 49000 रुपए यह सिर्फ इतना है बाकी बेसिक और डीए का 10% कटेगा तो अब यह मान के चलिए कि इतनी सेलिरी आपको कंफर्म मिलेगी ही मिलेगी ठीक है चाहें आप किसी भी फॉर्सेस में जाएं हाँ लेकिन एक बात और अगर आप दूसरी फॉर्सेस में जाएंगे CISF में थोड़ा मुस्कील है हर जगा नहीं है लेकिन अगर दूसरी फॉर्सेस में आप जाते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर में भी कहीं-कहीं रिस्क अलवेंस मिलता है तो कहीं-कहीं 7000 कुछ रुपए कहीं-कहीं 10,000 रुपए ठीक है तो यह आप अपने हिसाब से देख लें ठीक है और हमसे जुड़ने के लिए चैनल के डिस्कृप्सन में जाएगा जहांसे हमसे को सबस्क्राइब कर सकते हैं-और जुड़ सकते हैं थैंक यू धन्यवाद- जैंद झाल जाओ, झाल नाओ, झाल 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 झाल